Morning friends, welcome to the channel. और चलिए देखते हैं आज का Current affairs. आज है 27 अक्टूबर। सबसे पहले Current affairs सीरीज में आपका बहुत स्वागत है। Question number one, Prime Minister Narendra Modi will participate in which edition of ASEAN summit? तो देखिए हमारे prime minister Narendra Modi ji participate करने वाले हैं एटीन्थ आसियान। देखिए कि आसियान कंट्रीज़ में कौन-कौन से कंट्रीज़ है, तो वो बहुत ईजिली आपको याद हो जाएगा। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं म्यांमार है यहाँ पे, ओके। जिस तरह से आप यहाँ पे देख रहे हो यहाँ पे म्यांमार है और म्यांमार के नीचे कौन-कौन से कंट्रीज़ है वो देख लेते हैं आसियान कंट्रीज़ में। देखिए म्यांमार के नीचे है थ्री कंट्रीज़, ओके। तो आप याद रखिएगा म्यांमार के नीचे है थ्री कंट्रीज़, तो यहाँ पे हम मैं थ्री लिख देती हूँ, आपको समझ में आ जाएगा कौन-कौन सी है। तो देखिए म्यांमार के यहाँ पे जो आपको ग्रीन कलर दिख रहा है वो कंबोडिया है, कंबोडिया के बगल में लाओस है और लाओस के बगल में वियतनाम है। ये तीन कंट्रीज़ आपको दिख रही है, तो यहाँ पे आप याद रखिए थ्री। उसके अगर हम लोग नीचे देखें तो ये आपको दिख रहा है, ये ये क्या है, ये जो लाइट ग्रीन है वो कंबोडिया है, ठीक है। तो ये हो गया वन। तो इस तरह से आप याद कर सकते हैं थ्री वन थ्री हो गया थाईलैंड, लाओस और वियतनाम, और ये हो गया कंबोडिया। उसके नीचे देखते हैं, उसके नीचे अगर हम लोग देखें तो देखिए यहाँ पे कौन कौन सी कंट्री है। तो यहाँ पे है सिंगापुर, ठीक है, फिर है मलेशिया और फिर है ब्रुनाई। यहाँ पे फिर थ्री कंट्रीज आ गई, सिंगापुर, मलेशिया, ब्रुनाई। तो इसको भी याद रख सकते हैं थ्री वन थ्री, ठीक है। समझ में आ रहा है कौन कौन सी कंट्री हो गई, थ्री वन थ्री, ठीक है। तो नीचे में थ्री कौन से हो गए, सिंगापुर, मलेशिया, ब्रुनाई, तो आपको याद हो जाएगा। तो आपने देखा कंबोडिया, लाओस, वियतनाम और उसके नीचे है सिंगापुर, उसके नीचे है कंबोडिया और फिर उसके नीचे है सिंगापुर, मलेशिया, ब्रुनाई। और ब्रुनाई के नीचे फिर देखते हैं और बिल्कुल आपको याद हो जाएगा, बहुत ही आसानी से आपको पूरी कंट्रीज़ याद हो जाएंगी। उसके नीचे अगर हम लोग देखें तो उसके नीचे है आपका इंडोनेशिया, देख रहे हैं एक इंडोनेशिया है। तो अभी तक हमने क्या देखा, थ्री वन थ्री और एक हो गया इंडोनेशिया और यहाँ पे एक है फिलीपीन, थ्री वन थ्री टू, ठीक है। टू कौन सा है, एक इंडोनेशिया है जो सबसे नीचे है और एक फिलीपीन है जो सबसे ऊपर है। तो हमें याद हो गया कौन कौन से आसियान कंट्रीज है और ये टोटल कितने हैं, टेन। ये भी बताना चाहूँगी आसियान समिट के साथ साथ सिक्सटीन्थ ईस्ट एशिया समिट भी हो रहा है। देखिए जो आसियान समिट है वो वर्चुअल हो रहा है, ठीक है, और ये जो सिक्सटीन्थ ईस्ट एशिया समिट है वो भी वर्चुअल हो रहा है और इंडिया इसमें पार्टिसिपेट कर रही है। इंडिया के अलावा China, Japan, South Korea, Australia, New Zealand, Russia, USA भी इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं, ठीक है। तो आसियान कंट्रीज़ जो है उसके अलावा China, Japan, South Korea, Australia, New Zealand participate कर रहे हैं। तो दो समिट हो रहे हैं, एक तो ईस्ट एशिया समिट सिक्सटीन्थ और एटीन्थ आसियान समिट, दोनों ही इस मंथ में हो रहे हैं, इस मंथ और नवंबर में होंगे।
क्वेश्चन नंबर टू पे आ जाते हैं। BSF cycle rally has started from which place as a part of Azadi ke Amrit Mahotsav? 17 October 2021 को बीएसएफ ने साइकिल रैली स्टार्ट की है, किस प्लेस से? तो ये स्टार्ट किया गया है जैसलमेर राजस्थान से। 16 जैसलमेर राजस्थान से 17 अक्टूबर को स्टार्ट किया जा रहा है बीएसएफ साइकिल रैली। ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये बीएसएफ द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया है। Question number three, United Nation Foundation Day is celebrated on. तो इसका आंसर तो आपको पता होगा, ये ट्वेंटी फोर्थ अक्टूबर को सेलिब्रेट किया गया है। ये डे बहुत इंपॉर्टेंट है, तो देख लेते हैं। ट्वेंटी फोर्थ अक्टूबर 1945 को यूनाइटेड नेशन बना था और यूनाइटेड नेशन में टोटल कितने मेंबर हैं? तो टोटल 193 कंट्रीज़ हैं, 193 कंट्रीज़ है। और लेटेस्ट मेंबर कौन से हैं, क्वेश्चन आ जाता है, तो वो है साउथ सूडान, जो कि थर्टीन जुलाई 2021 को ऐड हुआ था। यूनाइटेड नेशन का नाम यूनाइटेड नेशन कौन दिया था? तो वो दिए थे फ्रैंकलिन रूजवेल्ट, जो ये 1945 में बनाया गया ऑर्गेनाइजेशन है, तो काफ़ी पुराना है। तो उस टाइम फ्रैंकलिन रूजवेल्ट ने इसका नाम यूनाइटेड नेशन रखा था। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। Dada Saheb Phalke international award goes to. देखिए दादा साहेब फाल्के अवार्ड तो दिया गया है, लेकिन ये इंटरनेशनल अवार्ड है, तो ये दिया गया है अक्षय कुमार को। ठीक है, तो दादा साहेब फाल्के अवार्ड दिया गया है रजनीकांत को, लेकिन दादा साहेब फाल्के इंटरनेशनल अवार्ड दिया गया है अक्षय कुमार को। ये जो दादा साहेब फाल्के अवार्ड दिया गया है वो फिफ्टी वन एडिशन है, जो कि रजनीकांत को दिया गया है, जो कि 2019 में अनाउंस हो गया था। 50 दादा साहेब फाल्के अवार्ड किसको दिया गया है? जी हाँ, अमिताभ बच्चन को। दादा साहेब फाल्के इंटरनेशनल अवार्ड में बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड दिया गया है दीपिका पादुकोण को, तो ध्यान रखें। Question number five, who has won the Formula One US Grand Prix award? Formula One US Grand Prix award जीता गया है सेबेस्टियन वेटल के द्वारा, जो कि डच के रेसर हैं, डच कंट्री से बिलोंग करते हैं, डच डेनमार्क से बिलोंग करते हैं। आगे बढ़ते हैं। Number six, a book titled Kamala Harris phenomenal women authored by whom. एक बहुत इंपॉर्टेंट बुक आई है, कमला हैरिस की बुक है फेनोमेनल वीमेन। ये किसके द्वारा लिखा गया है? तो ये लिखा गया है चिदानंद राजघट्टा के द्वारा। देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट बुक है क्योंकि ये vice president of America Kamala Harris के बारे में है। इस बुक के राइटर हैं चिदानंद राजघट्टा। उसके अलावा कमला हैरिस की कुछ पॉपुलर किताबें हैं, उनको देख लेते हैं, जैसे कि the truth we hold, super heroes are everywhere, Kamala Harris rooted in justice, Nikki क्राइम्स के द्वारा लिखा गया है। ध्यान रखें, निकी ग्राइम्स ने ये बुक लिखी है। Question number seven, how many new team will be added in IPL 2022? देखिए आईपीएल 2022 में टू न्यू टीम आ रहे हैं और अब टोटल आईपीएल में कितने टीम हो जाएंगे? आईपीएल टीम हो जाएंगे टेन। ठीक है, दो टीम ऐड हो गए हैं, लखनऊ और अहमदाबाद, और ये बीसीसीआई ने डिक्लेयर कर दिया है। Kolkata based businessman tycoon Sanjeev Goenka ने खरीदा है लखनऊ और सीबीसी कैपिटल ने अहमदाबाद। ध्यान रखें। Question number eight, free education to low income group has recently announced by. एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोग्राम स्टार्ट किया गया है free education to low income group. ये स्टार्ट किया गया है हरियाणा गवर्नमेंट के द्वारा। देखिए ये प्रोग्राम क्या है। सुपर हंड्रेड प्रोग्राम के अंतर्गत जो भी बच्चे आईआईटी जी या फिर सिविल सर्विस एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं, उनकी फैमिली की इनकम अगर 1.80 लाख से कम है तो ऐसे फैमिली को फ्री एजुकेशन प्रोवाइड किया जाएगा हरियाणा गवर्नमेंट के द्वारा। बहुत सारे आईएएस ऑफिसर्स जो हैं वो हरियाणा से हैं, आप नाम बता सकते हैं जिनको आप जानते हैं। Question number nine, which Indian organization has selected as president of WEPA for 2021 to 2023? देखिए एक बहुत ही इम्पोर्टेंट डिक्लेरेशन आया है। वेपा जो है एक बहुत ही इम्पोर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है, world investment world association of investment promotion agency WEPA. ये जो ऑर्गेनाइजेशन है वो किसे एज ए प्रेसिडेंट सेलेक्ट किया है, तो वो किया है इन्वेस्ट इंडिया कंपनी को। इन्वेस्ट इंडिया एक इंडिया का बहुत ही रिनाउंड कंपनी है और उसे सेलेक्ट किया गया है as a president of world association investment promotion agency. ये एजेंसी क्या है थोड़ा जानते हैं। तो देखिए ये जो एजेंसी है वो U N C T A D यानी United Nation Conference of Trade and Development Organisation का ऑर्गन है, एजेंसी है। यानी ये किसका पार्ट है, ये यूएन का ही पार्ट है और इसका हेडक्वार्टर जिनेवा स्विट्ज़रलैंड में है। ठीक है, ध्यान रखें। क्वेश्चन नंबर टेन देख लेते हैं। 26 October is remarkable day for India. 26 October यानी कल बहुत रिमार्केबल डे था इंडिया की हिस्ट्री के में, तो आप बताएं क्यों? तो जी हाँ, उस दिन जम्मू एंड कश्मीर भारत का एक पार्ट बना था। ठीक है, उसी दिन राजा हरि सिंह ने इंस्ट्रूमेंट ऑफ एसेशन में साइन किया और कश्मीर इंडिया का पार्ट बन गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं आज का सवाल, इंटरनेशनल ई वेस्ट डे कब मनाया जाता है? इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में दें और वीडियो में कोई भी डाउट हो, कोई भी वॉइस प्रॉब्लम हो, कुछ भी हो तो ज़रूर बताएं और इसका सॉल्यूशन जल्द से जल्द किया जाएगा। Thank you to watch the video till last.